शिप्पूरी पीजी कॉलेज में मुख्यमंत्री लाडली भेना योजना के सफल क्रियानवान हे तू महिला बाल विकास अरिकारी देवेंदर सुंदरयाल दौरा आज शुकरवार को शिप्पूरी पीजी कॉलेज में प्रसिक्षन से कारिशाला का जुन किया गया पारिशाला में बताय गया कि ये शासन की महत्पूर्ण फरात्मिक तवाली यूजना है। EKYC करानी के स्थानी प्राशासनी कमला CSC तता MP Online वाले मिलकर महिला हिदगरियों की समग रहे के YC करेंगे जो पूर्ण तरह निशुलक रहेगी। CSC तथा MP Online वालों कुशासन दोरा प्रती हिदगरियी समग के YC करने पा 16 रुपे भुकतान क्या जाएगा। इसलिए हिदगरियों से कोई शुलक नहीं लिया जाएगा। अगर MP Online दुकान से किसी भी तरह का कोई भी शुलक लिया तो कठोर कारवाई की जाएगी। सर आज जो PG College में जो कारेकरम रखा गया था क्या कोई सब्सक्राइगा। अभी हमारा जो पूरा स्टेट गुर्मेंट का लाडली मुख्यमंत्री लाडली बहना स्कीम है। तो उसके लिए हर स्टेक होल्डर को हम लोग ट्रैनिंग दे रहे हैं। तो उसी तारतम्मे में आज PG College में आये थे। यहां जो हमारे स्टुडेंट्स हैं। को EKYC कैसे कर सकता है कोई भी आदमी तो इन लोग मोटिवेट किया था कि अपने परिवार का और कम से कम एक बच्चा जो है का 10 महिलाओं को जो पात्र महिलाएं हैं। उनका EKYC कराएगा तो हम लोग चुकिए पूरा जो more campaign चल रहा है। इसमें जो लाडली वहना स्कीम में एक हजार रुपया पर मन्त बिलेगा वो पूरा आधार एनेबल्ड जो उनका bank account है। उसमें जायेगा तो उसी के लिए EKYC 100% कराना जरूरी है। तो हम लोग maximum जितने भी stakeholders हो सकते हैं सब को mobilize कर रहे हैं, IEC कर रहे हैं। तो उसी तारतम में आज ये रखा था इन बच्चो इस्ट्रेंट्स के साथ प्रोग्राम। पर केंप में बताया कि अपने phone से भी कर सकते हैं लेकिन जिनको जांकारी नहीं वो अपने online stop पर भी चरा सकते हैं। तो उसकी कोई शुल्क बगेरा भी कोई देना पड़ेगी क्यों। नहीं, इसमें state government का बड़ा clear instruction है। ये पूरा जो EKYC होगा हो निसुल्क होगा। EKYC के लिए जो हमारे क्योस्क हैं चाहिए CCC वाले center वाले हो या MP online वाले हो उनको ये निसुल्क करना है। सरकार उन लोगों को 15 रुपया दे रही है जो उनके खाते में आएगा। इसमें कहीं भी किसी भी पात्र हिद्गराई से कोई पैसा नहीं लिया जाए। अगर ऐसा पाया जाता है तो सर्क्याबुष कारवाई आपके बारे की जाए। बिल्कुल ये गलत होगा और इसमें अगर कोई ऐसा केस मिलता है तो परसासन निया मनुसार इसमें कारवाई करेगा।